omshanti. हम सबके बीच में हमारे आदरणीय राजयोगिनी सुषमा दीदी जी पहुँचे हैं। हम एक हाथ हिलाकर आपका स्वागत करते हैं, सत्कार करते हैं, अभिनंदन करते हैं। ब्राह्मण सो फरिश्ता सो होवनहार देवता। हमारी सुषमा दीदी का ये बहुत बड़ा सौभाग्य रहा कि आपका लौकिक जन्म इस कलयुग में जो देवभूमि कहलाती है हिमाचल प्रदेश, उस धरनी पर हुआ। न सिर्फ इतना ही, लेकिन बाल्यकाल से ही घर में आपको रूहानियत का वातावरण मिला, क्योंकि घर के सभी सदस्य ज्ञान योग की पढ़ाई पढ़ रहे थे। तो हिमाचल की धरनी में लौकिक जन्म हुआ और पंजाब की धरनी में लौकिक पढ़ाई की। और बाल्यकाल से ही चूंकि रूहानियत का वातावरण मिला और नैतिक मूल्य, आध्यात्मिक मूल्य, इन सब के बीच बाल्यकाल से ही आपके मानस पटल पर पड़े और इसलिए पढ़ाई आदि पूरी करने के बाद मन ने कहा जीवन ईश्वरीय सेवाओं के लिए समर्पित करना है। आज से लगभग 50 वर्ष पूर्व 1971 में आपने जीवन सेवाओं के लिए समर्पित किया। हम ये कहेंगे कि समर्पित जीवन की गोल्डन जुबली पार कर ली है आपने दीदी। और आरंभ के करीब 10-11 वर्षों तक आपने विविध राज्यों में सेवाएं दी, जैसे कि पंजाब, बिहार और उत्तर प्रदेश, आसाम आदि आदि राज्यों में आपने सेवाएं दी और उस सेवाओं के दरमियान यज्ञ के आदि रत्नों के करीब आने का भी बहुत सौभाग्य मिला। और फिर 1982 में आपने अपनी सेवाओं का बेस जयपुर को बनाया, जिसको आज करीब हम कहेंगे 40 वर्ष हो रहे हैं। और इन 40 वर्षों में आपने जयपुर में भी सेवाओं का बहुत विस्तार किया है। आप जयपुर म्यूजियम सब जोन के इंचार्ज के रूप में लगभग 80 जितने सेवा केंद्र चला रहे हैं और लगभग 100 जितनी राजयोगा टीचर बहनों की मातृवत वात्सल्य पालना करते हैं, जिसमें से 20-25 बहनें तो अभी भी दीदी के सामने ही बैठे हुए हैं।
और इतना ही नहीं, दीदी को ये भी सौभाग्य मिला कि यूरोपियन कंट्रीज़ में विशेष करके बेल्जियम, फ्रांस, जर्मनी में सेवाओं की शुरुआत करने में आप निमित्त बने। और इसके साथ साथ हमारे जो जितने भी कॉन्फ्रेंसेस होते हैं मधुबन हेडक्वार्टर में, आपका बहुत बड़ा योगदान होता है उनमें। हमारे पास जो टीचर्स, spiritual टीचर्स ट्रेनिंग होती है, उसमें भी आप विशेष फैकल्टी होते हैं। हमारी जो मैनेजमेंट कमेटी है यज्ञ की, उसमें भी आपका बहुत बड़ा रोल होता है। बाहर से तो कहने में कुछ है कि हम टाइटल्स बोल सकते हैं, लेकिन गुप्त रीति से यज्ञ के अंदर दीदी की सेवाओं का बहुत बड़ा योगदान है। ज्ञान और योग की बहुत गहराई है, जिस आधार से आप बहुत सारे पब्लिक कहो, गवर्नमेंट कहो, सभी सेक्टर्स में बाबा की सेवाएं बहुत अच्छी तरीके से करते हैं, ऑर्गेनाइज भी करते हैं और स्वयं भी बाबा की ज्ञान के लेक्चर्स भी सबको देते हैं। तो ऐसी हमारी दीदी आज हमारे सामने जो बहुत ही प्रतिभा की धनी है, हमने आपसे आज रिक्वेस्ट की है कि आप स्वच्छ बुद्धि और सच्ची दिल इस विषय पर प्रकाश डालें, ताकि हमें क्लैरिटी मिले बुद्धि और दिल में अंतर क्या है, बुद्धि को स्वच्छ कैसे किया जाता है, कैसे दिल सच्ची रखनी होती है, क्योंकि बाबा हमेशा कहते हैं सच्चे दिल पर साहेब राजी। और आज भी बाबा ने कहा याद से बुद्धि को स्वच्छ बनाना है। तो सुनते हैं दीदी के मुखारविंद से स्वच्छ बुद्धि और सच्ची दिल। आदरणीय दीदी जी।
Thank you Indira बहन। इंदिरा बहन ने तो अच्छा लंबा चौड़ा परिचय करा दिया। आप सब बाबा के प्यारे बच्चे भाई बहनें सब ठीक हैं, मौज में हैं? सब ठीक हो, मौज में? अच्छा, बड़ा सुंदर पावरफुल मगर बड़ा अजीब टॉपिक है। कौन सा टॉपिक है? सच्ची दिल। और अच्छा, तो ज़रा आप में से कितने भाई बहन चाहते हैं कि हाँ हम सच्चाई से चलें? सोच के हाथ उठाना, कलयुग में रहते हो सब। चलेंगे सच्चाई से? तैयार हो? अच्छा, और साफ दिल, उसमें कम हाथ उठे हैं।
ये विषय तो सुंदर है, अगर हम चाहें तो इसका पूरा सात दिन क्या एक महीना भी बैठ के आपस में चर्चा करते रहें तो शायद ये विषय पूरा नहीं होगा। रिसर्च का विषय है ये वास्तव में। सच्चाई क्या है, सफाई क्या है, दिल क्या है, बुद्धि क्या है। जैसे किसी ने कहा कि मैंने इस साल नए साल में सोचा था कि मैं अपनी ज़िंदगी में अब शेष समय कभी भी झूठ नहीं बोलूँगी। पहली तारीख पूरी हुई, दूसरी तारीख को किसी ने पूछ लिया, भाई जी बहन जी आपकी उम्र कितनी है? आ गई वही उलझन, सच बोलूं झूठ, मेरी उम्र कितनी है। तो पल पल अगर हम चेक करें, पल पल, हम कई बार अपनी क्लासेस में भी कहते रहते हैं, मान लो आपको किसी ने फ़ोन किया, कोई अचानक आ भी गया, आप क्या कर रहे हैं? कहते जी कुछ नहीं कर रहे हैं। अरे कुछ तो कर रहे थे या नहीं कर रहे? ऐसा नहीं हो सकता। मान लो मैं चाय पी रही हूँ, क्या कर रहे हैं जी? कुछ नहीं, बस टाइम पास कर रहे हैं, सोचा सर्दी है चाय पी लेते हैं। तो आप देखेंगे हम पल पल वास्तविकता से बहुत दूर रहते हैं। यहाँ आने से पहले भी एक बहन मेरे से बात कर रही थी और उसने कहा कि एजुकेट, मैंने कहा किस किस को एजुकेट करें? एजुकेटेड हम सब हैं। कई बार कई कई भाई बहनें देखने में ऐसे दिखाई देते हैं साधारण से। पूछती हूँ कि भाई जी आपने क्या पढ़ाई किया? कहते हैं एम कॉम। आपने क्या पढ़ाई की है? वो कहता है एम एस सी। मैं देखती रह जाती हूँ, एजुकेशन कितनी हायर है ना, एम कॉम, एम एस सी और डॉक्टर और वकील बनने में, इंजीनियर कितना समय लगा, कितनी ट्रेनिंग ली। एक आईएएस बनता है, आईपीएस बनता है, सिलेक्शन से पहले रगड़ा पट्टी तो जो करते हैं उनको पता है, फिर उसके बाद भी उनकी एक साल जो ट्रेनिंग होती है, आईएएस की देहरादून में उनका बना हुआ ट्रेनिंग, मैं वहां गई थी। आप देखो क्या आलीशान उनका ट्रेनिंग सेंटर है, कैसे ट्रेनिंग देते हैं। ट्रेनिंग के बाद उनको फिर भारत दर्शन, मुख्य मुख्य स्थान, ये सब कुछ दिखाते हैं, हर चीज पढ़ाते हैं, सिखाते हैं। फिर मेरा लेवल कौन सा है, मेरा बुद्धि का लेवल कौन सा है। अगर हम पूछेंगे कुछ एक को छोड़ के कि भाई आप कितने समय से ज्ञान में हैं, कहेंगे पांच साल, दस साल, बीस साल, उससे ऊपर भी होंगे। अब स्थूल की बात छोड़ दी मैंने। <clears throat> पांच साल में कोई कहता है, <clears throat> जैसे कल भी एक माता कह रही थी, मैं अभी पिछले महीने मधुबन में आई थी दीदी, बाबा ने ना मुझे अब फिर एक महीने के बाद बुला लिया, कितना खुश हो रही थी। कोई कहेंगे मैं पांच साल में बहन जी दस बार मधुबन में आया हूं, सात बार आया हूं, पांच बार आया हूं। मैंने यहां आकर के क्या क्या पाया और क्या परिवर्तन किया। सच्चाई माना सच बोलना नहीं है, मैं सच बोल रही हूं। क्या सच बोल रही हूं? सच बोल रही हूं, ये ना चोर है, ये झूठ बोलता है, ये गलत है, ये सच है। क्या कहेंगे आप इसको? सच है? आप कहेंगे हाँ बहन जी वो चोर है तो कहना ही पड़ेगा ना ये चोर है, ये सच है। मेरा देखना कैसा चाहिए था? ज्ञान में है ना, अभी हम ज्ञान की बात कर रहे हैं। भगवान कहता है, दो की बात करती हूं। पहली बात, ये सारे विश्व में जो भी आत्माएं हैं बच्चे, ये मेरे बच्चे हैं, चाहे वो मुझे पहचानते हैं या नहीं पहचानते, सब मेरे बच्चे हैं, सबको मेरा समझता है। दूसरा, जो मेरे बच्चे हैं जिन्होंने पहचाना है, उनमें भी जो लास्ट का बच्चा है, जिसको हम समझते हैं इसको ज्ञान की इतनी धारणा नहीं है, इसको इतना निश्चय नहीं है, उसको भी बाबा क्या देखता है, ये मेरा बच्चा भी लास्ट नंबर का फरिश्ता बच्चा है।
वो उसको इस दृष्टि से नहीं देखता है। हम लोग तो फिर हंस के कह देते हैं हाँ बाबा तो कहता ही है ना नंबरवार। तो माना मैं उसको तो नंबर लास्ट की दृष्टि से ही देख रही हूँ। इसकी धारणा नहीं है, इसकी डेडिकेशन नहीं है, समर्पणमयता नहीं है, कोई सेवा ना, बाबा इस दृष्टि से नहीं देख रहा है। बाबा कहता है ये भी मेरा लास्ट नंबर का फरिश्ता बच्चा है। मेरा कौन सा स्वरूप देखा बाबा ने? ये लास्ट नंबर का फरिश्ता स्वरूप बच्चा है। अब बताइए सच कौन सी है? ये सच है कि ये लास्ट नंबर का फरिश्ता है, या ये सच है ये भाई या बहन एकदम बेकार है, कोई सेवा नहीं करते, बस आ जाते हैं क्लास में, एक नंबर बढ़ा हुआ है। कौन सी बात सच है? हैं? समझ आ रही है ना बात? सच और झूठ क्या है? हम रोज योग में बैठ के मैं शुद्ध आत्मा हूं, सत्य स्वरूप आत्मा हूं। कितने सालों से शुद्ध आत्मा हूं, सत्य स्वरूप आत्मा। आपका बच्चा पांच साल से स्कूल में जा रहा है, रोज आके बस एक दो पोएम सुना देता है, ट्विंकल ट्विंकल लिटिल स्टार, आगे उसको आता ही नहीं है कुछ भी। या बाबा बाबा black sheep have you any wool. भाई पांच साल से बच्चा जा रहा है, खाली ए फॉर एप्पल किताब पढ़ना कब सीखेगा? गिनती नहीं आ रही है, एक से सौ तक बस, प्लस माइनस सीखा ही नहीं। तो आपके मन में आएगा ना स्कूल ठीक नहीं है, टीचर ठीक नहीं है, या बच्चा डेवलप नहीं कर रहा है तो कुछ ग्रास्प नहीं कर रहा है, है क्या चक्कर क्या है, कुछ तो होगी ना कमी। मैं भी बच्चा हूं भगवान का, दो साल दस साल से मैं शुद्ध आत्मा हूं, शुद्ध आत्मा हूं। रोज आधा घंटा एक घंटा यही कर रही हूं, शुद्ध आत्मा। फिर हो क्या रहा है, प्रैक्टिकल क्या हो रहा है?
तो सच्चाई माना ये नहीं है। आपकी जेब में दस रुपया पड़ा है, मैंने पूछा कि अरे मैं तो पर्स भूल के आ गई, मुझे पांच ही रुपया चाहिए, अगर है अभी दे दो, मैं बस अभी घर जाऊंगी ना रूम में, फिर आपको लौटा दूंगी। आप कहते हैं नहीं है ही नहीं, है दस रुपया पर आपने कहा नहीं है, ये झूठ नहीं है, ठीक है ओके। मैंने लेकिन क्यों कहा नहीं है, तो कोई मेरा एटीट्यूड, मेरा दृष्टिकोण वो क्या है? ये व्यक्ति मुझे वापस नहीं देगा, ये राइट नहीं है, इसकी तो आदत है, कोई ना कोई कारण है ना जो मैंने उसको बोला मेरी जेब में नहीं है। तो सच्चाई ये है, पहले मैं अपने स्वरूप को डेवलप करूं, मेरा स्वरूप क्या है। <clears throat> आधा घंटा बैठ के नहीं डेवलप करना है। बैठ गए, हाँ बाबा मैं आपका सच्चा बच्चा हूं, मैंने तो अब नियम बना लिया है, सौ बार मैं रोज लिखती हूँ, मैं सच्चे बाबा की सच्ची बच्ची हूँ, सच्चे बाबा की सच्ची बच्ची हूँ। ये नहीं करना है। अब समय की पुकार है, कर्म करते हुए का मैं अपना चार्ट चेक करूं। मैं बाबा की सच्ची बच्ची हूं, व्यवहार में हूं सच्ची, बोल में हूं सच्ची, दृष्टि में हूं सच्ची। Sachchi Dil माना, दिल माना क्या? दिल में क्या है? दिल में क्या है? हम हमेशा कहते हैं ये दिल, हार्ट, ये इस शरीर का एक ऑर्गन है, पार्ट है। इसमें क्या है? हार्ट में क्या है? ब्लड सर्कुलेशन है बस। और ब्रेन, इसमें इंफॉर्मेशन है। मैं अभी ऐसे बैठी हूं, मान लो पाँव पे मच्छर ने काटा, चींटी ने काटा, सामने देख रही हूं, दिखाई नहीं दिया, जैसे ही काटा नजर जाती है कि मच्छर मक्खी क्या है। वो फट से when system से यहाँ इंफॉर्मेशन आता है, कुछ पाँव में काट रहा है। ब्रेन इंफॉर्मेशन लेता है। <clears throat> फिर उसके बाद क्या होता है, आत्मा जो रह रही है वो उसके ऊपर कुछ एक्शन लेती है। तो ये हार्ट और ब्रेन इस आत्मा का नहीं, हार्ट और ब्रेन शरीर के ऑर्गन है। ब्रेन का भी ऑपरेशन हो जाता है, ब्रेन हेमरेज हो जाता है, हार्ट अटैक हो जाता है। फिर Sachchi Dil कौन सी?
जैसे आंख है मगर आंख में रोशनी नहीं, आत्मा है, आंख से देख नहीं सकती क्योंकि ये आंख डिफेक्टिव है। आंख में रोशनी होना भी जरूरी है और शरीर में आत्मा होनी भी जरूरी। आंखें मेरी दोनों ठीक हैं, आत्मा निकल गई, फिर ये आंखें देखेंगी? ऐसे ही आत्मा मन बुद्धि संस्कार सहित है। मन का काम है संकल्प करना, ये करूं ये करूं, इसका देखा उसका देखा, ये खाऊं वो खाऊं, ये मोटा मोटी संकल्प है। लेकिन जो संकल्प बार बार हो रहे हैं, जिनसे मेरा चित्त की भावनाएं बन रही हैं, मेरी भावनाएं कैसी हैं? मैं कर्म इंद्रियां जीत हूं, कुछ भी आ जाए नहीं, लोभवश मैं नहीं खा सकती, कर्म इंद्रियां जीत हूं। तो ये जो हमारी अंदर की भावनाएं हैं, इनकी शुद्धि चाहिए। और हमारी भावनाओं का प्रभाव हमारे हार्ट पर आता है, ब्लड सर्कुलेशन पर आता है। हम इतने लोग बैठे हैं यहाँ पर, मान लीजिए अभी एक व्यक्ति आता है जिसने पुलिस की यूनिफॉर्म पहनी हुई है, हमें बैठे हैं यहाँ सौ डेढ़ सौ लोग, एक पुलिस वाले को देख के घबरा जाते हैं। घबराते हैं नहीं घबराते हैं? <clears throat> ये पुलिस वाला यहाँ क्यों आया है, क्या यहाँ कुछ हुआ है क्या? आपस में चू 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 करना शुरू कर। केवल उसकी एक यूनिफॉर्म ने हमें डरा दिया और हम डर गए और हम आई पता नहीं क्यों आया है। डर क्या है? ये मेरी फीलिंग्स है। तो मेरी फीलिंग्स में, मेरी भावनाओं में सत्यता चाहिए। मैं कौन हूं? मैं सच्चे बाबा की सच्ची बच्ची हूं, सत्य स्वरूप आत्मा हूं। इसलिए हमारी दादियों ने क्या किया शुरू शुरू में, अब तो योग की इतनी कमेंट्रीज हैं, इतनी क्लासेस हैं, इतना ज्ञान है, आप सुनने लग जाओ पूरा साल तो क्या एक पूरी सदी निकाल दो तो भी नहीं पूरे होंगे। फलाने की क्लास, फलाने की कमेंट्री, फलाने का ये। उस समय सिर्फ दादियों ने एक ही अभ्यास किया, बाबा ने एक ही अभ्यास कराया, बच्चे तुम कौन हो? हम लोग शुरू शुरू में आए ना तो ये कमेंट्रीज नहीं थी, मैं शुद्ध आत्मा हूं, पवित्र आत्मा हूं, मैं सत्य चित्त आनंद स्वरूप आत्मा हूं। देखिए दोनों में कितना अंतर है। मैं शुद्ध आत्मा हूं, पवित्र आत्मा हूं, शिव बाबा की संतान हूं। लगाते रहिए सूखा सूखा योग। और जब हम कहते हैं मैं सत्य चित्त आनंद, सत्य में सब कुछ आ जाता है। मैं सत्य स्वरूप भी हूं, मैं अविनाशी भी हूं, मैं शांत भी हूं। सत्य स्वरूप शांत स्वरूप है, पवित्र स्वरूप है। चित्त चैतन्य, मैं चैतन्य आत्मा हूं, मेरे अंदर ये जागृति है, अवेयरनेस है। हाँ मैं चैतन्य। और हम तो क्या करते हैं, मैं शुद्ध आत्मा हूं, पवित्र आत्मा हूं। क्या हुआ? चैतन्यता कहाँ गई? सतचित्त। अगर मैं चैतन्य अवेयर होके बैठी हूं, नहीं मैं सच्चित आनंद स्वरूप, चित्त चैतन्य। अगर मेरे को थोड़ा आलस आया भी कहीं थोड़ा, नो, मैं चैतन्य आत्मा हूं, उस सतचित आनंद के सागर के सामने बैठी हूं। भगवान यहां आ जाए और मैं सोई रहूं, ऐसा हो सकता है? शायद दुनिया में इसीलिए कहते हैं, कहते भगवान जब भाग्य बांटने आया था तो मेरी बारी भाग्य ही खत्म हो गया। किन की बारी? जो चैतन्य नहीं थे, जो सो रहे थे। आनंद स्वरूप। मैं आप में से पूछूं, कितने भाई बहनों को योग में बैठने के बाद अति इंद्रिय सुख, आनंद की अनुभूति होती है? और आगे हम कहते थे जब तक आनंद की अनुभूति नहीं है समझो मेरा योग नहीं है। आनंद की अनुभूति ना होने के कारण फिर हम ढूंढते हैं फलाने की क्लास, फलाने की क्लास। आनंद तो आना था यहां, फिर ये गाना, फिर वो गाना, फिर ये भजन, फिर वो भजन, फिर फलाने महात्मा का सत्संग, फलाने का। बहन जी वो भी कई बार हमें आके सुनाने लगते हैं भाई बहन, वो फलाने महात्मा जी बिल्कुल ऐसे ज्ञान सुनाते हैं दीदी जैसे अपना। उसने ज्ञान को समझा ही नहीं।
सतचित आनंद स्वरूप आत्मा हूं। जो ज्ञान बाबा ने दिया है वो कोई दे नहीं सकता है। कितना भी कोई आजकल सब वैल्यू बेस्ड की बात करते हैं, गुणों की बात आजकल हर महात्मा भी करते हैं, लेकिन कौन सी बात है जो कोई नहीं करता है और केवल बाबा करता है? हम्म आत्मा परमात्मा चौरासी जन्म। अच्छा और बताओ, देखूं एक एक बोलो तो सुनाई दे। हाँ जी। हम्म इक्कीस जन्म की बादशाही। और और बोलो। पवित्रता की बात भी कह देते हैं। कोई भी साधु संत महात्मा आपको ये नहीं कहेगा कि आपको यहां नर से श्री नारायण, नारी से श्री लक्ष्मी बनना है। किसने बताया? हाथ उठा के बता दो कि किसी महात्मा ने बताया है ये? भगवान के ज्ञान की गहराई को समझना, इसलिए मुझे मुरली नहीं सुननी है। यहाँ का नियम है, दीदी रोज कहेगी मुरली सुनते हो? कईयों को सुनने में तो कम आता है मजा, सुनाने में ही ज्यादा। कहते बहन जी हम सुना भी देते हैं, सुन भी लेते हैं, धारणा कुछ नहीं। वो नहीं चाहिए। मैं नर से नारायण, नारी से लक्ष्मी बनने वाली आत्मा हूं। ब्रह्मा को ये नशा चढ़ा, जैसे ही बाबा को साक्षात्कार हुआ, तत्वम का वरदान मिला, विष्णु चतुर्भुज, बाबा को नशा चढ़ गया, मैं ये नारायण बनने वाला हूं। अभी आप आए ना मधुबन में, हम कई बार सुनाते हैं, छोटे हॉल में जाके देखना, जिधर वो भाइयों का बैठने का है उस तरफ में वो एक <clears throat> ट्रांसलाइट लक्ष्मी नारायण की, उसके ऊपर श्री कृष्ण का चित्र है। बाबा के गद्दी पे बैठते थे ना, फिर बाबा कहते बच्चे मैं ये मिचनू मिचनू बनने वाला हूं। बाबा को इतना नशा रहता था। Sachchi Dil माना मुझे ज्ञान का नशा हो, बुरा नहीं मानना। ज्ञान का नशा तो नहीं चढ़ता है, अपने अपने अभिमान का नशा बहुत है। क्या विचार है आप लोगों को? अभिमान के कारण ही हमारा एक दो से टक्कर है, ये ऐसा ये ऐसा। आपने आपने मुझे क्या समझा है? वो कहता आपने मुझे क्या समझा है? मैं तो इतना पुराना हूं, मैं जानता हूं, मैं तो समर्पित हूं, मैं जानती हूं। अरे मीठे प्यारे भाई बहनों, कहाँ चले गए? पहले दिन हम आए थे, हमें बताया था विद्यालय का लक्ष्य है मनुष्य से देवता बनना।
ये है Sachchi Dil. बाबा आप मुझे देवता बनाने आए हैं और मुझे अब देवता बन के ही रहना है। ऐसी आत्माएं कम है। जो गीता में है ना, कोटों में कोई, कोई में भी कोई, ये जो कोई में भी कोई है। अब, अब हम अपने आप को चेक करना शुरू करें, हाथ उठाने की नहीं जरूरत है। मैं कोई में कोई हूं जिसको फुल ज्ञान का नशा है, ज्ञानी हो अज्ञानी हो, घर परिवार हो, काम धंधा हो, ऐसा नहीं। आज भी बाबा के सामने, बाबा ने कहा ना मुरली में, कई बच्चे सामने ही कह देते हैं बाबा मैं तो आपको भूल गया या मैं तो मानता ही नहीं। बाबा का भी सामना कर लेते थे कोई, और बाबा फुल नशे में, फुल नशे में, आप जो मर्जी कह दो, बाबा पर कोई प्रभाव नहीं था। तो अब ये देखना है, मैं सच्चिदानंद स्वरूप की फीलिंग में रहती हूं या मुझे दूसरे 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 की बातें प्रभावित कर रही हैं। इसने कह दिया ये चोर है, ये गलत है, ये, ये तो मेरे यहां छप गया, मेरे को ऐसे कहा, मैं ऐसी हूं क्या? ये प्रभाव। और आपने क्या भी कहा, आपने पढ़ा होगा बाबा की जीवन कहानी में भी है। कलकत्ता में एक बार किसी ने अखबार में डाल दिया, ये दादा लेखराज जिसको ये जौहरी कहते हैं, ये तो साइकिल बनाने का काम करता था, साइकिल का दुकान था। निर्मल शांता दादी ने बाबा को पत्र लिखा कि बाबा ऐसे ऐसे अखबार में फलाने ने डाला है, इस पर केस करें। मनुष्य बुद्धि तो यही है ना, भाई बहन आने वाले कह रहे हैं इस पर केस करना चाहिए, इसने ये बात झूठी कही है। पता है आपको बाबा ने क्या कहा? किस किस ने पढ़ा है टीचर बहनों? बाबा ने कहा बच्चे वो भी बाबा का बच्चा है, उसको ब्रह्मा भोजन का निमंत्रण दो और ब्रह्मा भोजन खिलाओ। है इतनी ताकत हमारे में।
है इतनी ताकत? हम देखें अब, हम तो जरा जरा सी बात में विचलित हो जाते हैं। ये सच्चाई चाहिए, ये है सत्यता। जो बाबा कह रहा है ना, आपकी अवस्था अचल अडोल। अगर मेरी अवस्था दिन में चार बार तो डामाडोल, एक ने कहा, दूसरे ने कहा, तीसरे ने, घर परिवार में रहते हैं, बहू ने कहा, बेटे ने कहा, व्यापारी ने कहा, उसने कहा, सब्जी वाले ने थोड़ी सब्जी कम तोल दी, दूध वाले को आए दिन जरूर कहेंगे अरे दूध अच्छा लाया कर, पानी मिला के ले आता है। वो कहता हाँ जी हाँ जी, मैं आपके लिए स्पेशल डिब्बे में लाता हूँ। मैं भी झूठ वो भी झूठा। ये हमारे, ये हमने अगर अभी तक अपनी एटीट्यूड को चेंज नहीं किया तो जो मैंने शुरू शुरू में पूछा आपसे, मैंने एम कॉम किया है, एम एस सी की है, डॉक्टर हूँ, मेरा एटीट्यूड अभी तक ये है, ये मेरा लेवल है, ये लेवल है मेरा सोच का। तो दिल की सच्चाई माना मेरी भावनाओं में, जो बाबा ने कहा शुभ भावना रखो, है मेरी शुभ भावना कहाँ है? ढूंढो। कोई कोई कहते हैं हम तो रोज इस बात के लिए एक घंटा मैं शुभ भावना का दान, तो मैं तो हंस देती हूँ। एक घंटा शुभ भावना का दान, तेईस घंटा क्या प्रोग्राम है? एक घंटा नहीं, बैठ के योगदान नहीं देना है, अभ्यास करने के लिए बैठो, चाहे चार घंटा बैठो, वो तो अभ्यास है ना, प्रैक्टिस पीरियड है। लेकिन रियली शुभ स्वरूप होकर तब कहेंगे सच्ची दिल। इसके लिए चाहिए हमारी ये बुद्धि एकदम clean and clear, clean clear. मैं कुछ भी नहीं देख रही हूं, देखती नहीं क्या हो रहा है, ये क्या कर रहा है, वो क्या कर रहा है। मेरे को बाबा ने कहा है तू अपना कर्म कर और मेरे पास आ जा।
श्वासोश्वास मुझे याद कर। यही होमवर्क मिला हुआ है ना हम सबको, या कुछ और मिला हुआ है? हम्म, यही है पक्का? पीछे वालों पक्का यही होमवर्क है ना? श्वासोश्वास मुझे याद कर। हम तो श्वासोश्वास श्वासोश्वास तेरा मेरा इसका उसका यहाँ वहां पता नहीं क्या क्या याद करते रहते हैं। एक फोन में दो सिम है आपके पास, दो ही हैं या किसी के पास चार भी हैं? हाथ उठाना। दो सिम पे ही आप देख लो सारा टाइम आपका वहीं जाता है। और यहां पता नहीं कितनी सिम आप लोगों ने रखी हुई है। वहां तो शायद जियो और आइडिया और बीएसएनएल और भी हो सकता है दो तीन और हो, हैं माना जो भी हो। और यहां कौन सी सिम है? इसकी उसकी उसकी उसकी, भाई भाभी चाची मामा माँ बाप बाल बच्चे पोता पोती दोता दो, इतनी सिम लगाई हुई है। कभी कोई सिम दब जाती है, कभी कोई दब जाती है, कभी बहू वाली सिम दब, दब जाती है, कभी समधी वाली दब जाती है। बस जो सिम खोलो, आहा हा। तो भाई ये इतनी सिम मत रखो, पांडव भवन में आयो सारी दान कर जाओ। एक ही सिम लगाओ अभी, बाबा सिम, बाबा सिम, एक ही सिम। क्योंकि बाबा ने कहा एक मेरे साथ अपने सर्व संबंध जोड़ो। जब तक बाबा सिम नहीं है तब तक तो भाई ये झूठ है मेरे सर्व, बस बहन जी बाबा ही तो है और क्या है। नो, बाबा है। फिर करो चेक, मैं सारा दिन खुश रहती हूँ, कितनी बार परेशान होती हूँ। मैं तो कभी-कभी जब सुनती हूँ ना, कोई कोई भाई बहन कहते हैं मैंने योग लगाया बहन जी, पानी चार्ज किया, 21 दिन योग किया, मेरा उसके बाद ये पैसा लौट आया, मेरा धंधा अच्छा चल पड़ा, हाँ मेरा सेंटर, मेरा मकान बन गया। अरे प्यारे भाई बहनों, आप यहाँ क्यों आए थे? क्यों आए थे?
धंधे तो आपके पहले भी चल रहे थे, लेन देन आपका पहले भी चल रहा था। भगवान ने आपको कहा, बच्चे मैं तुम्हें विश्व का मालिक बना रहा हूं। क्या बना रहा हूं? और मैं योग लगा रही हूं, बाबा मेरा सेंटर बन जाए। विश्व सेंटर, विश्व, विश्व का मालिक बनाने आया है। मेरे सेंटर की सेवा बढ़े, नहीं बढ़ेगी तो आप कहेंगे कब बढ़ेगी? विश्व मेरा धंधा अच्छा चले। फाउंडेशन को पकड़िए, फाउंडेशन को पकड़िए। कर्म प्रधान विश्व रचि राखा। मेरा कर्म, मेरी भावना कैसी है, वही फल मिलेगा। मुझे मकान नहीं चाहिए, मुझे अच्छे बहू बेटा नहीं चाहिए। बहन जी बाप बेटे की नौकरी नहीं लग रही, मैंने तो अभी शुरू किया एक महीना, मैं रोज बाबा को भोग लगाऊंगी। भगवान भी रिश्वत लेके काम करता है क्या? ये तो हम जब छोटे छोटे थे ना, ज्ञान में आ गए माँ बाप के साथ, तो कोई कहते थे वो बच्चे होते हैं ना हनुमान जी के यहाँ मैं तो भोग लगाऊं और फलानी जगह, तो हमें तो ज्ञान मिल गया था, तो हम हंस देते थे। हम कहते थे अच्छा तुम्हारे हनुमान जी रिश्वत लेके, हमारा तो शिव बाबा ऐसे ही कर देता है। बच्चे थे ना तो समझ नहीं थी। तो भाई बाबा ने कहा है आप क्या चाहते हो? आज एक बहन आई, कहती मैं चाहती हूं मैं सदा खुश रहूं। मैंने कहा सदा खुश कैसे रहेगी बता, खुशी क्या है? मैं खुश रहूं, कैसे रहूंगी खुश बताओ? हैं? नहीं मेरे पास खुशी है नहीं, मैं तेरे को कैसे दूं? मैं तब तो कह रही हूं मैं सदा खुश रहूं। बाबा मेरा तो योग आजकल यही है, बाबा मैं ना बिल्कुल खुश रहूं। बताओ है? है ही नहीं ना, दूं कैसे मैं तेरे को? मेरे पास नहीं है बहन खुशी, तब तो मैं मांग रही हूं, दूं कैसे, दूं कैसे? खुशी समझिए, खुशी फल है। मुझे आम बहुत अच्छा लगता है, तो क्या करूं, क्या करूं? आम का पौधा लगाओ, वृक्ष लगाओ, आम का बगीचा लगाओ। मुझे खुशी चाहिए।
बांटूंगी तो तब प्यारे भाई बहनों जब मेरे पास होगी, है ही नहीं। पहले मैं निर्माण बनूं, सरल बनूं, भावनाओं को श्रेष्ठ बनाऊं, तो मुझे कर्म प्रधान विश्व रचि राखा ना। मेरा कर्म है, मैं निर्माण हूं, मैं सरल हूं। मेरी खुशी गायब कब होती है? जब मेरा अहम टकराता है। आपने ऐसे कैसे बोल दिया, क्या टकराया? मैं निर्माण, आप कुछ भी कहो, मुझे शांत रहना है। मैंने बीज बोया निर्माणता का। अगर निर्माणता का बीज नहीं है, आप लाख यत्न कर लीजिए, नहीं मिलेगी खुशी, यह भी गारंटी है। हूं मैं सरल, सहज, स्वभावी। हो सकता है दूसरे ने गलत ही कहा है, वो है ही गलत, फिर हमें क्या करना पड़ेगा? गलत है तो क्या करना पड़ेगा? अगर तो मैंने दिया उसको जवाब तो बात आगे बढ़ेगी। मुझे अभी हिसाब किताब उसके साथ स्टॉप करना है, स्टॉप करना है, ठीक है। दुनिया में भी आप यही करते हो ना, उससे बोलते नहीं हो, तो ये तो बाहर ही है, अंदर से स्टॉप, बाहर से नहीं, अंदर से। अगर हम वही सोचेंगे ये ऐसा है ऐसा है, अच्छा मैं ही सहन करूं, मैं ही ये करूं, वो चेन हमारी बढ़ेगी। तो ये बुद्धि क्लीन और क्लियर हो, तो क्लीन और क्लियर बुद्धि के लिए निर्माण। बीती को बिंदी, पास्ट इज पास्ट कैसे होगा? कितनी बार बिंदियां लगाते रहेंगे? कल कुछ हुआ मैंने बिंदी लगाई, आज सवेरे कुछ हुआ बिंदी लगाई, अभी कुछ हुआ बिंदी, आखिर कब तक भाई? मेरे में तो इतनी शक्ति नहीं है। बुद्धि को क्लीन करो। दुनिया में भी तो यही कहते हैं ना, झुकता कौन है? सुनाते हो ना, जिसमें जान होती है, झुकता वही है जिसमें जान होती है।
आप शरीर को देख लीजिए, बॉडी में फ्लेक्सिबिलिटी नहीं है। मान लो बाजू टूट गई या वो प्लास्टर चढ़ा एक महीना, हाथ ऐसे ही हो गया, फिर क्या करना पड़ता है? अगर ऐसे ही रहेगा तो ये काम नहीं करेगा। फिर कहेगा फिजियोथेरेपी, थोड़ी एक्सरसाइज करो, फिर इसको चलाओ, फिर ये चलने लग जाता है थोड़े टाइम के बाद। प्लास्टर एक महीने का था, फिजियोथेरेपी छह महीना, साल भर, तब चलने लगा। तो ये क्लीन एंड क्लियर, इसके लिए पुरुषार्थ नहीं करना है। आप कहेंगे बड़ा मुश्किल मुश्किल बातें हैं। बाबा की अव्यक्त मुरली है, हम हमेशा ये सुनाते हैं। बाबा ने कहा जिस दिन बच्चा दिल से कहता है बाबा, ऐसे बाबा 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 बाबा, वो राम राम वाली माला मत जपो। हाँ बाबा है, बाबा मैं जा रहा हूं, बाबा मैं ये कर रहा हूं, नहीं, दिल से, दिल से शेयरिंग। बाबा, बाबा कहते मुझे खुशी आई, या मैं बाबा बाबा मैं क्या करूं, मेरा तो काम ही नहीं हो रहा। फिर बाबा कहता मैं भी क्या करूं बच्चे, तेरा तो यहां फ्यूज हुआ पड़ा है, कंफ्यूज्ड। फिर कहते हैं मैं तो कंफ्यूज हो गई हूं। <coughs> तो ये जो फ्यूज है ना, यहां से फ्यूज होता है, इसको ठीक करो। हाँ बाबा ठीक है, कोई समस्या है भी। एक ने मेरे से पूछा, बहन जी किसी ने सुसाइड कर लिया। मैंने कहा फिर क्या हुआ? जिसने सुसाइड किया वो गलत था या जो उसके साथ थे वो गलत थे? कौन था गलत है? मैंने कहा एक बच्चा दसवीं में फेल हो गया, रिजल्ट आया, उसने जाके सुसाइड कर लिया, हो गया पास? पास हो गया ना? फेल था, आज रिजल्ट आया अखबार में, मैं दसवीं में फेल हूं, अब सुसाइड कर लिया, ट्रेन के नीचे आ गया, लटक गया, कुछ भी किया, पास हो गया ना? पास हो गया। मैंने उससे पूछा, कहता नहीं हो सकता, उसने कर्जा लेके दसवीं का इम्तिहान दिया था। फिर मैंने कहा फिर कर्जा भी चुक गया ना, सुसाइड कर ली, कर्जा भी चुक गया। क्या बात करते हैं प्यारे भाई बहनों, कोई भी परीक्षा है, पेपर है, उसकी चर्चा मत कीजिए। मेरे साथ ये हुआ, मेरे साथ ये हुआ, मेरे साथ ये हुआ, मैं ऐसा करूं, मैं ऐसा करूं।
मेरे साथ कुछ भी हुआ, मैं क्या करूं? बाबा, बाबा की गोद में बैठ के पहले बाबा से शक्ति लूं, प्यार लूं। मेरे पास बाबा का प्यार नहीं है तो मेरा व्यवहार अच्छा नहीं। सच्चे दिल पे साहेब राजी तो हम सबने कहा, यही सत्यता है, ये सच्चाई चाहिए। देखिए है मेरे दिल में बाबा, कहेंगे तभी तो जीवन दिया बाबा की सेवा। अरे ये क्या हो रहा है? बोल, हमसे तो नहीं होता। तो मैं हमेशा सुनाती हूँ, जब अंग्रेजों का राज था, बहुत जगह युद्ध हुए। झांसी भी, झांसी की महारानी थी ना, सबने पढ़ा है ना बचपन में, खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी, पढ़ा है ना, चित्र भी देखा होगा। पीठ पे बच्चा बांधा हुआ है, घोड़े की लगाम हाथ में है, इस हाथ में तलवार है। वो तो महारानी थी, महाराजा महारानियों को कितना सुख होता है। और हम तो आज क्या कहते हैं, सब्जी काटने से ना हाथ खराब हो जाते हैं। वाह, मैं इतना भारी तो मैं नहीं उठा सकती। वो तो बहुत हल्का होगा ना, बच्चा उसने चार पांच साल का पीछे बांधा हुआ था, घोड़े की लगाम थी और तलवार तो बहुत ही हल-, शायद चाकू से भी हल्की होगी। विचार कीजिए हम कहाँ आए हैं, क्या बनने आए हैं। इतना दम है तो लगाइए, तभी प्राप्ति होगी। ये मैं आपको बता देती हूँ। वो खूब लड़ी मर्दानी, वो तो झांसी वाली रानी थी, वो एक नहीं थी। आज भी बाबा ने कहा ना, मम माया, ओहो माया, बच्चों बस खड़ी है बाहर निकलो, पकड़ेगी। मैं बाबा का बच्चा, मैं बाबा की गोद में पलने वाला। आपको कुछ नहीं आता है, कुछ मत करिए, लेकिन इस बुद्धि को एकदम क्लीन, दिल हमारा तभी शुभ भावनाओं से भरेगा जब इस बुद्धि में केवल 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 बाबा बाबा। अभी ड्रामा अनुसार आज कितनी तारीख है? दो तारीख, और पहली तारीख को है शिवरात्रि। अब शिवरात्रि पर आप शिवजी पे जल चढ़ाओ ना चढ़ाओ, आपकी मर्जी। आज से श्वासोश्वास जल चढ़ाओ।
मैं शिव बाबा की बच्ची शिव बाबा की गोद में हूं। ये प्यार का जल, मुझे कुछ नहीं करना है, छोड़ो सब काम, एक महीने में कुछ बिगड़ने वाला नहीं, आप पर कोई कर्जा नहीं चढ़ेगा, ऐसा मत सोचो कमाएंगे नहीं तो क्या होगा, सब कुछ होगा। मुझे ये महीना बस मैं हर श्वास में, मुझे श्वास ही तब लेना है जब पहला संकल्प, सच्चा संकल्प ये आए। करे कोई इस प्रयोग को, कौन करेगा? सारे मत हाथ उठाना, बहुत मुश्किल है जो काम दे रहे हैं। हर श्वास में बाबा मैं आपकी गोद में आपका बच्चा। करो आप ग्राहक को माल भी दो, काम भी करो, अंदर ही अंदर ये बाबा मीठे बाबा, कोई डिमांड नहीं, डिमांडिंग मत बने, अनुभवी बने। हाँ बाबा का प्यार, आहा। रात को अपने बिस्तर पर जाएं, वाह आज बाबा ने तो इतना प्यार दिया। अगर कुछ नहीं भी हुआ, कुछ बुरा भी हो गया, कुछ अच्छा नहीं हुआ, मेरे पिछले कर्मों का हिसाब किताब है, पर बाबा आपकी कमाल है, बाबा आप मेरे साथी हो, बाबा आप ही आप हो। करिए एक महीना ये प्रयोग और फिर अनुभव सुनाना। चाहे आपने अभी हाथ उठाया या नहीं उठाया उसकी कोई बात नहीं है, लेकिन ये प्रयोग करके अपने दिल को पहले बाबा के प्यार से भरो। है बाबा के प्यार का अनुभव है तो कहेंगे हाँ तभी तो हम चल रहे हैं। बुरा नहीं मानना, बिल्कुल नहीं है। हमारा प्यार तो कहाँ कहाँ है, ढूंढो कौन सी सिम खुलती है, कौन सी सिम खुल रही है भाई? नौकरी की, पोते पोती की, बिजनेस की, युगल की, कौन सी सिम खुली देख लो। बाबा सिम खुली? <laughs> तो अब सब पक्का करो, बाबा काम भी करना है पर बाबा। कोई कोई कहते बहन जी हम तो खाना बना रहे थे ना, बस वो फलाने की क्लास, फलाने की क्लास, कोई क्लास नहीं, बस बाबा की मुरली, बाबा की क्लास, बाबा की मुरली, बाबा की क्लास, बाबा का गीत, बाबा मेरा साथी है, बाबा मेरा साथी है। तब क्योंकि मैंने पहले ही आपको बताया ये जो विषय है ये बहुत गहरा है, ये रिसर्च का विषय है।
कहने का नहीं है। कोई एक्सपेरिमेंट करे, ज्ञानी अज्ञानी सबके साथ इसकी शेयरिंग करे, खुद आपके साथ शेयरिंग करे। हाँ हेलो बाबा, बुद्धि क्लियर, बाबा सिम खुली हुई है, ठीक है, समय हो गया। किसी ने कुछ कहना है, पूछना है? किसी ने कुछ पूछना है, कहना है? हाथ उठाओ अगर कोई प्रश्न है तो। नहीं, सब बड़े विश्राम में चले गए हैं, भरपूर हो गए। यह विषय ही ऐसा है। और सचमुच अगर हम चाहते हैं ना हम कुछ बने, मैं पूछूंगी कौन कौन बनना चाहता है तो सब कहेंगे हम बनना चाहते हैं। आप इस विषय पर रिसर्च कीजिए। सच्चे दिल पर साहेब राजी, Sachchi Dil aur साफ स्वच्छ बुद्धि, बस इस बुद्धि पे काम कर लीजिए, ज्यादा काम कुछ नहीं करना। जो बाबा ने कहा ना, बच्चे जैसे ही कहते हैं बाबा, तो बाबा क्या करता है, दिव्य बुद्धि का वरदान दे देता है। बस हर घ-, अभी मैं जो बोल रही हूँ दिव्य बुद्धि से बोल रही हूँ, देख रही हूँ दिव्य बुद्धि से देख रही हूँ, भोजन कर रही हूँ दिव्य बुद्धि से कर रही हूँ, आपको बहुत आनंद आएगा इसमें। तो इनका गहरा कनेक्शन है, जो मैंने पहले कहा था ना आपको, पहले योग में हम बैठते थे सत चित्त आनंद स्वरूप। आजकल तो हम बैठते हैं, खाना खाते हैं, कहते हैं अरे आज ये कढ़ी बनी थी ना, बड़ी टेस्टी थी। दूसरा कहता अरे मेरे को तो पता ही नहीं, अच्छा थोड़ी सी और देना जरा टेस्ट करके, पेट भर गया। क्योंकि चित्त चैतन्यता नहीं थी, अवेयरनेस नहीं थी। खा रहे थे, सोच कुछ और रहे थे, देख कुछ और रहे थे, बातें कुछ और कर रहे थे। ये हमारी प्रैक्टिकल स्थिति सारा दिन सत चित्त आनंद स्वरूप बाबा। तो अब शिवरात्रि आज से मनानी शुरू करो, प्रभु प्रेम का जल अपने पर चढ़ाओ। तो हमारी दिल कुछ नहीं, डरो मत कि हाँ बहन जी नहीं कहा था विषय गहरा है तो हम तो क्या कर सकते हैं, नहीं, इसकी विधि बहुत सहज है। बस प्रभु प्रेम के जल से अपने को भरपूर करो, बाकी सब कुछ हो जाएगा। ठीक है, तो चलो अभी इसी संकल्प से अलर्ट होके, सब अलर्ट होके बैठो, ये सहारे लेके मत बैठो, एकदम सीधा होके बैठो।
और ले चलो अपने आप को अपने भीतर, आंखें खोल के बैठो, खुली आंख से यही फील करें, मैं बाबा के सामने हूं, बाबा मेरे सामने खड़ा है, मुझे दृष्टि दे रहा है, वरदान दे रहा है।
बहुत ही सुंदर और गहन विषय पर बहुत सुंदर मार्गदर्शन आप सभी को न सिर्फ मिला लेकिन होमवर्क भी मिल गया।